नमस्कार, वीकली आउटलुक में आपका स्वागत है। मैं अजय केडिया आप सबको दिवाली की शुभकामनाएँ देता हूँ। तो पिछले हफ्ते में हमने देखा कि सोना, चांदी, crude, बेस मेटल सभी में हमने जबरदस्त तेजी बनते हुए देखी। इकोनॉमिकल डेटा पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट था, हमने फेड से भी अपडेट आते हुए देखा, ईसीबी से भी और बैंक ऑफ इंग्लैंड से भी। और पूरे हफ्ते की अगर हम बात करें तो पूरे हफ्ते में हमने देखा सोने में तो आधे परसेंट से ज्यादा की तेजी आई, बट चांदी कहीं ना कहीं सुस्त दिखाई दी। बेस मेटल के अंदर अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट हमने हायर लेवल से थोड़ी बिकवाली बनते हुए जरूर देखी है, बट कहीं ना कहीं जो कोल क्राइसिस था वो कूल डाउन होने के बाद हमने कोयले के प्राइसेस में जो दबाव देखा है, इसी के असर के चलते हमने एल्यूमिनियम में साढ़े पाँच परसेंट, निकल में आधा परसेंट, जिंक में ढाई परसेंट, कॉपर में पौने दो परसेंट की गिरावट आती हुई देखी। वहीं अगर हम एनर्जी स्टॉक्स की बात करें तो एनर्जी के अंदर भी हमने देखा crude में तीन परसेंट की भारी गिरावट आती हुई देखी। ओपेक ने नो डाउट दिसंबर से प्रोडक्शन जो बढ़ाने की बातें की वो तो अभी भी कायम है, बट कहीं ना कहीं कंसर्न्स बन रहे हैं हायर प्राइजेस को लेकर। साथ में economy के भी जो नंबर्स है वो भी कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छे नहीं आए जिसकी वजह से प्राइजेस को सपोर्ट मिले। टेक्निकली ओवरबॉट लग भी रहा था, बट वहीं नेचुरल गैस की अगर बात करें तो प्राइजेस ने 400 का लेवल कंटिन्यू होल्ड रखा है। वॉल्टिलिटी काफी थी बट डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ हमने बंद होते हुए देखा। अगर हम अगले हफ्ते की बात करते हैं तो हमने देखा कि gold के अंदर कहीं ना कहीं शॉर्ट कवरिंग बनता हुआ दिखाई दिया और प्राइजेस ने ऑलमोस्ट 48,000 का लेवल ब्रीच करता हुआ देखा। ओवरऑल फेड के मीट में हमने ये चीज जरूर देखी है कि टैपरिंग तो जरूर स्टार्ट होगी, but interest rate hike scenario थोड़ा सा कंसर्निंग है, because अभी भी जो नंबर्स है वो कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रांग नहीं है। तो gold में अगले हफ्ते के लिए थोड़ा पुल बैक मिल सकता है, वापस 47,600 के करीब सपोर्ट मिल रहा है, तो 47,600 के करीब मिले तो हमें लेके काम करना है। अप साइड में 48,340 तक का लेवल gold में देखने मिल जाएगा। वहीं चांदी में भी अगर हम बात करें तो प्राइजेस ने बासठ हजार से पैंसठ हजार का बड़ी छलांग लगाई है। प्रॉफिट बुकिंग थोड़ा बहुत भी अगर आता है तो हमें लेकर काम करना है। पिछले हफ्ते हमने शानदार क्लोजिंग देखी है चौसठ तीन सौ के करीब, तो थोड़ा पुल बैक अगर समझो तिरसठ पाँच सौ छह सौ के करीब मिले लेके चलिए। ओवरऑल पैंसठ पाँच सौ का इमीडिएट टारगेट दिखाई देता है। वहीं crude की अगर हम बात करें तो crude में हमने इन्वेंट्री का डेटा, साथ में हमने देखा कि ओपेक के मीट के बाद प्राइजेस में कहीं ना कहीं दबाव बना है, बट अभी भी ब्रेंट crude कहीं ना कहीं 80 डॉलर के ऊपर ही मेंटेन है, जो कहीं ना कहीं तेजी का रुख अभी भी देता है। वॉल्टिलिटी बनी हुई रहेगी। अगले हफ्ते के लिए ये पुल बैक अट्ठावन सौ पचास तक का सपोर्ट ले सकता है। वॉल्टिलिटी है, उस पर ध्यान रखिए। तो अट्ठावन सौ पचास के टारगेट के लिए बेचना चाहिए। जब तक प्राइजेस 63.50 के ऊपर क्लोज नहीं देता है, ट्रेंड डाउन साइड रहेगा। नेचुरल गैस वैसे तो विंटर में इसकी डिमांड अच्छी रहती है और हमें लगता है कि आरएसआई भी 73 के ऊपर पहुँच चुकी है, जो कंसर्निंग है कि ओवरबॉट है। हमने ओवरऑल फ्रेश बाइंग फिर से लौटते हुए देखी, क्योंकि ये हफ्ते में 387 का लो लगाने के बाद प्राइजेस में एक अच्छा खासा रिकवरी बनी है। तो हो सकता है प्राइजेस 390 से लेकर 440 का जो ब्रॉडर रेंज है, इसी रेंज में मार्केट ट्रेड करेगा। वहीं पूरे बेस मेटल पैक की अगर हम बात करें तो फ्रेश सेलिंग लॉन्ग लिक्विडेशन हावी रहा है। चाइना आउटपुट कटौती कंटिन्यू रख रहा है, जो प्राइजेस को सपोर्ट करता हुआ दिखेगा। कहीं ना कहीं कंसर्निंग थोड़ा बहुत है डिमांड को लेकर अभी भी, तो ध्यान रखिए जब तक की लेवल ब्रीच नहीं होता है प्राइजेस एक रेंज में रहेंगे। कॉपर जब तक 756 का लेवल नहीं तोड़ता है 720 का टारगेट रहेगा। जिंक के अंदर भी 290 के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता है 265 तक का लेवल मिल जाएगा। निकल ध्यान रखिए क्योंकि आयरन ओर के जो प्राइजेस है वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रहेंगे स्टेनलेस स्टील की डिमांड को देखते हुए भी। तो मुझे लगता है कि 1470 के सपोर्ट के लिए निकल बेच सकते हैं। एल्यूमिनियम में भी दबाव रहेगा और लेड में भी दबाव रहेगा। इन ऑल अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं प्राइजेस के अंदर slowly and steadily base metal range bound रहेगा। सोने चांदी में बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति अपनाकर चलनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए आप कनेक्टेड रहिए। धन्यवाद।